आज हम मिलते हैं मशूर और मक्बूल शायर कुमार नैन से वैसे तो कुमार नैन क्रांतिकारी और संजित्गी भरी गजलों के लिए जाने जाते हैं लेकिन आज हम इनसे मुहब्बत भरी गजलों को सुनते हैं कोशिक जी गजल मुहब्बत के लिए ही होती है यह और बात है कि हम हालात हाजरा पर भी गजले कहते हैं और इंकलाबी शेर भी बहुत सारे कहें हैं बहुत सारे मक्बूल और मारूब शायरों ने तो लीजिए आज मैं आपको कुछ मौब्बत की घजले ही सुनाता हूँ चाहत को कभी उनको जताना नहीं आता रूठा भी कोई हो तो मनाना नहीं आता चाहत को कभी उनको जताना नहीं आता रूठा भी कोई हो तो मनाना नहीं आता देखिए कि उनको भी तो आने की हो ख्वाइश कभी हम तक हमको तो न जाने का बहाना नहीं आता और ये शेर देखिए कि तु लाख निगाहों को चुराता फिरे लेकिन आखों को कभी इश्क छुपाना नहीं आता आखों को कभी इश्क छुपाना नहीं आता ये क्या कि वही चांद वही हम वही सब कुछ गुजरा हुआ तो फिर से जमाना नहीं आता और ये शेर देखिए कि उस दिल को महबत की कसम दिल नहीं कहते उस दिल को महबत की कसम दिल नहीं कहते कि जिस दिल को कोई दिल ही चुराना नहीं आता, चाहत को कभी उनको जताना नहीं आता, रूठा भी कोई हो तो मनाना नहीं आता, और दिलों को आर पार करता है और नहीं जबा से कुछ कहा करता जो हच से बढ़ के प्यार करता है जो हच से बढ़ के प्यार करता है और ये शेर देखिए कि करू मैं प्यार तुमको या न करूं ये तुम पे इन्हिसार करता है और चलो उठो नदेर हो जाए जमाना इन्तिजार करता है कोई तुम्हें ही बेवफा कहके तुम्ही पे एतबार करता है तुम्ही पे एतबार करता है और एक शेर और देखिए कि तुझे सुनाने तुझको सुनने को तो दिल ये बार बार करता है तो दिल ये बार बार करता है दिलों को आर बार करता है वही जो जानसार करता है एक गजल के चंद शेर देखिए कि दिल मेरा जब से दिवाना हो गया दिल मेरा जब से दिवाना हो गया मेरे पीछे ये जमाना हो गया दिल मेरा जब से दिवाना हो गया मेरे पीछे ये जमाना हो गया और शेर देखिए कि देखता हूँ खाब तेरा कबर में सफरे महशर यू सुहाना हो गया और ये शेर एक और शेर देखिए कि कुछ नहीं यू सोचना तुमको फ़कत मेरे जीने का बहाना हो गया मेरे जीने का बहाना हो गया और नाम मेरा आपने क्या ले लिया शहर में क्या-क्या फसाना हो गया और एक और शेर देखिए कि दर्द का जंगल तेरी आँखों में है मा कसम मेरा ठीकाना हो गया मा कसम मेरा ठीकाना हो गया और इस घजल का आखरी शेर समाक फरॉएं कि काश देता दाद अश्कों से तुम्हें काश देता दाद अश्कों से तुम्हें क्या करूँ खाली खजाना हो गया क्या करूँ खाली खजाना हो गया तो अभी के लिए धन्यवाद और फिर हम मिलेंगे अगली बार कुमार नैन जी से कुछ और गजलों के साथ बहुत रहे शुक्रियाद वाजिश